हेलो, दोस्तो, स्टेड मेनों में आपका स्वागत है, तो दोस्तो एक और वीडियो लेके आज चुकाओ आप लोगो के लिए, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले कुछ इंटर्छिप के बारे में, जिन इंटर्छिप के दोरान आप Immediately, मिलने वाला है, और इंटर्छिप ताकि जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको भी नोटिफिकेशन मिलता रहे तो दोस्तों पहला जो इंटर्शिप के बारे में बताने वाले है वो गूगल के तरफ से रिसर्च इंटर्ण पीएजडी जो 2022 पर स्टार्ट होने वाला है तो इसमें minimum qualification आप दिया पर कर रहे हो तो आप इसमें apply कर सकते हो इसके लब भी अगर आप लोग का natural language में understanding है neural networks, computer vision, machine learning, AI इन सब में अगर आप लोग का knowledge है तो आप लोग इसमें apply कर सकते हो इसके लब भी आप लोग को java c++ python पे अच्छा knowledge रहना पड़ेगा और preferred qualification पे आप देख सकते हो कि आप लोग क इसके बटन पर जाके क्लिक करके apply करना पड़ेगा नेक्स जो इंटर्शिप के बारे में आपको बताने वाले वह आ रहा है एक्सल आ रहा है जमशित्पूर के तरफ से web development internship के लिए और इसका expiration date आप आप देख सकते हो कि 30 November मतलब कल इसका last date है apply करने का तो आप लोग वीडि internship के द्वारा future job opportunities में भी फायदा मिलने वाला है eligibility में आप यह आप देख सकते हो कि अगर आप लोग M.C.A. B.T.C.C.C. में अगर आप लोग freshers हो तो आप लोग इसमें apply कर सकते हो apply करने के लिए आप आपको apply for job पे जाके click करके apply करना पड़ेगा next internship आ रहा है वो आ रहा है intern for programming यह ministry of women and child development के द्वारा यह internship organized किया जा रहा है इस internship का भी last date आप देख सकते हो कि 30 November है और इसमें आप लोग को per month 10,000 रुपीज करके stipend मिलने वाला है और इस internship का duration है 2 महिना और इसका location में आप आप देख सकते हो कि new Delhi और अगर आप लोग यह पर नीचे स्क्रोल करके आते तो यह पर आप देख सकते हो कि आप लोग को minimum 2 महिना completely available रहना पड़ेगा internship के लिए कोई भी specialization के candidate इस internship में हिस्सा ले सकते और number of openings में आप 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 देख सकते हो कि 30 है तो limited seats है तो आप लोग वीडियो देखने के बाद जल्द से जल्द apply जरूर कीजिए और apply करने के लिए आपको apply now के button पर जाके apply करना पड़ेगा next जो internship आ रहा है वो आ रहा है Amazon के तरफ से cloud support intern यहाप लोकेशन पर आप यह देख सकते हो कि बैंगलरू है अगर आप लोग IT background के हो तो आप लोग इस internship को कर सकते हो और इंटर्शिप छे महीने का होने वाला है और प्रोग्राम LGBT में आप यह देख सकते हो कि आप लोग को minimum 3 years का relevant experience होना पड़ेगा और इसके लेवर भी अगर आप लोग आप लोग यह देख स्क्रोल करके आते हैं तो यह आप आप देख पा रहे हो इस internship के द्वारा आप लोग को Amazon के जो cloud services होते है जैसे EC2, load balancers, ST, storage solution इन सबका अच्छा knowledge आप लोग इस internship के द्वारन ले सकते हो basic qualification में आप आप लोग देख पा रहे हो information technology, computer science, engineering, mathematics, physics, relevant fields से अगर आप लोग हो और अगर आप लोग का networking और troubleshooting में अच्छा knowledge है तो आप लोग इसमें apply कर सकते हो आप लोग को DNS, OSPF, BGP जो routing protocols होते हैं इन सब में भी आप लोग को strong knowledge रहना पड़ेगा इसके लिए hypervisor, VMware, load balancing इन सबका भी अच्छा knowledge रहना पड़ेगा और इसके लिए आप लोग यह पर देख सकते हो कि आप लोग को IPSec, SSL, VPN, Cisco, Juniper, 148, SonicWall, Checkpoint, Polo Alto इन सबका भी एक basic knowledge यह बहुत ही अच्छा जोब है आप लोग को apply जरू करना चाहिए अगर आप लोग IT background से हो तो next जो internship के बारे में बताने वाले वह आ रहा है Google के तरफ से software engineer यह भी 2022 को start होने वाला है minimum qualification पे आप याप देख सकते हो आप लोग अगर bachelor degree complete कर चुके हो और अगर आप लोग का C, C C++, Java, Python में अच्छा knowledge है, machine learning, AI, TCP IP में अगर अच्छा knowledge है और आप लोग को Windows, Linux, Unix के platform पे आप लोगोंने काम कर चुके हो तो आप लोग इसमें apply कर सकते हो और preferred qualification में देख सकते हो कि आगर आप लोग master degree या फिर PhD कर रहे हो तो आप लोग को सबसे पहले प्रेफर किया इस job के बारे में आप अच्छे तरह से देख सकते हो responsibilities में भी आप लोग या पे देख सकते हो apply करने के लिए आपको apply बेटन पर जाके apply करना है और फाइनल जो internship के बारे में बताने वाल है वो आया मोर्गन स्टैनली के तरफ से spring analyst program जिसका location आप देख पार हो मुंबई और education level में आप देख सकते हो कि अगर आप लोगों ने bachelor degree master degree complete किया है तो आप लोग इसमें apply कर सकते हो placement duration में आप यह पर देख सकते है कि यह 6 महीने का internship है और training program में क्या क्या चीज होने वाला है वो भी आप यह अच्छी तरह से देख सकते हो responsibilities भी आप देख सकते हो qualification में अगर आप लोग बैचलर स्मास्टर डिगरी complete कर चुकि हो जावा सी प्लस प्लस सी हैस database के अगर आप लोग का अच्छा knowledge है तो आप लोग apply कर सकते हो और apply करने के लिए आप लोगों यह पर apply करना है तो इन सारे इंटर्शिप के बारे में आप अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो लोग भी अगर इंटरेस्टेड हो तो सारे इंटर्शिप में apply कर पाए और दोस्तों वीडियो के सलग आप नीचे comment section मे में भी जरूर बताए और अगर आप लोगों ने अभी भी हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए धिन्यवाद